Fitter Fighter चैनल में आप सभी का स्वागत है। जिस तरीके से हम अभी जो टेक्निकल ट्वेंटी क्वेश्चन की टी ट्वेंटी सीरीज कर रहे हैं तो उसका आज मैं पार्ट टू बताने वाला हूँ। तो दोस्त, जिस तरीके से आप हमारे वीडियो देख रहे हैं और यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लग रहे हों तो एक लाइक बटन जरूर दबा देना, और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल Fitter Fighter को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अब हम जो वीडियो आज बनाने वाले हैं, जो क्वेश्चन आपको बताने वाले हैं, उनका नियम ये रहेगा कि हम आज आंसर नहीं बताएंगे। आप बहुत सारे क्वेश्चन हमारे वीडियो देख करके पढ़ चुके हैं, तो आपको ही आंसर लगाना है और आपको एक लिस्ट बनानी है आंसर की। किस तरीके से लिस्ट बनानी है, आपको जब ये वीडियो देखना है तो आपके पास pen और copy होनी चाहिए, और आप अपनी copy पर जिस तरीके से मैं क्वेश्चन बताऊंगा और मैं टाइमली लगभग थर्टी सेकेंड दूंगा, आपको अपना आंसर अपनी copy पर नोट करना है। और सबसे लास्ट स्लाइड में मैं इन सारे आंसर को चेक करूंगा कि किसका आंसर क्या है। आपको मैं बोलूँगा, आप अपना आंसर चेक करेंगे और आपकी हकीकत सामने आ जाएगी कि आप किस तरीके से तैयारी कर रहे हैं। तो आपके हाँ, आपके पास में pen एवं copy का होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आप तैयारी कर रहे हैं। मौखिक कोई काम नहीं होगा, आपको लिख के भी थोड़ा बहुत पढ़ना है। तो हम क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन मैं पढ़ूंगा, आंसर नहीं बताऊंगा। पहला क्वेश्चन मैं पढ़ रहा हूँ। माइक्रोमीटर में पढ़ी गई रीडिंग ट्वेंटी एम एम है, उसमें zero point zero one M M की नेगेटिव त्रुटि है, तो सही रीडिंग क्या होगी? आप देख लीजिए क्वेश्चन ये एक नंबर पे लिखा गया है। इसमें जो पढ़ी गई रीडिंग है वो ट्वेंटी एम एम है और उसमें निगेटिव एरर है जो zero point zero one M M की निगेटिव त्रुटि है, तो सही रीडिंग हमें बतानी है। और ये क्वेश्चन मैंने पिछले वीडियो में भी लास्ट में बताया था, कुछ लोगों ने इसमें कमेंट्स भी भेजा था, तो उस क्वेश्चन का भी आंसर इसमें आपको मिल जाएगा। ये चार आंसर लिखे हुए हैं, इसमें से आप अपना copy पर कोई भी आंसर लिख सकते हैं। ए नंबर पे दिया गया है ट्वेंटी पॉइंट जीरो वन पे nineteen point nine zero, nineteen point nine nine और एक लास्ट में दिया है जीरो पॉइंट नाइन नाइन। तो आप अपना आंसर लगाइए और आगे बढ़ते हैं। इंग्लिश वाले इंग्लिश पढ़कर भी कर सकते हैं। Watch reading in micrometer twenty M M, this micrometer zero point zero one M M negative error, what is correct reading. हमें करेक्ट रीडिंग इसमें बतानी है। टाइम ख़त्म होता है, हम नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। सेकंड क्वेश्चन, सेकंड क्वेश्चन मैं पढ़ रहा हूँ, आप भी चाहो तो आप भी पढ़ सकते हो इसको। ये लिखा गया है रीडिंग सत्रह दशमलव आठ पाँच मिलीमीटर किस माइक्रोमीटर में भरना संभव है। अर्थात हम ये कह सकते हैं कि हमें किसी माइक्रोमीटर में सत्रह दशमलव आठ पाँच एम एम की रीडिंग भरनी है, तो उसके लिए हम किस माइक्रोमीटर का चयन करेंगे। पहले नंबर पे मैंने दिया है मीट्रिक माइक्रोमीटर, दूसरे नंबर पे दिया है जीरो से पच्चीस मीट्रिक माइक्रोमीटर, फिर दिया है पच्चीस से पचास मीट्रिक माइक्रोमीटर और चौथे नंबर पे दिया है ब्रिटिश माइक्रोमीटर। इस चार में से अपनी copy पर सेकंड नंबर डाल करके कोई भी एक आंसर लिख लीजिए।
आपका क्वेश्चन सेकंड नंबर का टाइम खत्म हो गया। थर्ड नंबर क्वेश्चन में स्लाइड करता हूँ। थर्ड नंबर क्वेश्चन है 15.25 mm, ये लिखा हुआ है 15.25 mm मिलीमीटर की रीडिंग में सब डिवीजन हमें बताना है। हम किसी माइक्रोमीटर में ये रीडिंग भर रहे हैं, कितना रीडिंग भर रहे हैं, 15.25 mm की रीडिंग भर रहे हैं, किसमें, माइक्रोमीटर में। तो हमें सब डिवीजन बताना है कि सब डिवीजन की संख्या क्या होगी। पहले ऑप्शन में मैंने एक सब डिवीजन दिया है, दूसरे ऑप्शन में दो सब डिवीजन दिया है, तीसरे ऑप्शन में जो सी ऑप्शन है या थर्ड ऑप्शन में तीन सब डिवीजन दिया है और चौथे या डी ऑप्शन मैंने जीरो सब डिवीजन दिया है। तो इसका भी आंसर जितने सब डिवीजन आपको लग रहे हों या जो आपने हमारे वीडियो से सीखे हों कि भाई ऐसे ऐसे सब डिवीजन होता है, तो वो आंसर आप इसका लिख सकते हैं। थर्ड क्वेश्चन का टाइम ख़त्म हो गया है, हम नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। आप फटाफट जल्दी से आंसर लगाइए क्योंकि हमारा जो एग्जाम होता है उसमें प्रेशर बहुत अधिक रहता है, आपको जल्दी से आंसर आना चाहिए। ये जो हमारा अगला फोर्थ क्वेश्चन है उसकी रीडिंग आपको पढ़नी है। ये माइक्रोमीटर बना हुआ है, मैं थोड़ा सा इसके बारे में बता देता हूँ कि जो ये माइक्रोमीटर है, ये माइक्रोमीटर जीरो से पच्चीस एम एम वाला माइक्रोमीटर है, क्योंकि ये लिखा नहीं है, आप फिर बाद में आंसर गलत कर सकते हो, तो इसलिए मैंने पहले बता दिया है कि इसकी जो माइक्रोमीटर की रेंज है वो जीरो से पच्चीस वाली है। अब इसमें आप पढ़िए, इसमें रीडिंग क्या होगी। जैसे इसमें ऊपर जो मेन स्केल बना हुआ है, ऊपर नीचे जो है सब डिवीजन बना हुआ है, थिम्बल डिवीजन बना हुआ है, इन तीनों रीडिंग को आप ऐड कीजिए। मैं इसमें थोड़ा आपको ज़्यादा टाइम दे दूंगा। पहला जो आंसर दिया है वो अठारह दशमलव सात पाँच दिया है, दूसरा आंसर अठारह दशमलव सात तीन एम एम, फिर बीस पॉइंट सेवन वन एम एम और eighteen point five zero M M. तो आप इसकी रीडिंग को नोट कीजिए, मैंने जो आपको पिछले वीडियो में समझा है उससे आप कर सकते हो।
चौथे क्वेश्चन का टाइम ख़त्म होता है। अब आप फिफ्थ क्वेश्चन कीजिए। आपने आंसर लगा लिया होगा चौथे क्वेश्चन। फिफ्थ क्वेश्चन हमारा है, वर्नियर कैलिपर से रीडिंग पढ़ना संभव नहीं है। ये हमारा जो फिफ्थ क्वेश्चन है, इसमें चार रीडिंग दी गई हैं, A option, B option, C option और डी ऑप्शन। चार ऑप्शन है, वन टू थ्री फोर करके भी आप लगा सकते हो इसको। तो हमें ये बताना है इन चारों में कि हम कौन सी रीडिंग रीडिंग जो है वो वर्नियर कैलिपर से नहीं पढ़ सकते हैं, क्योंकि जो हमारे जो भी स्टूडेंट हैं जितने भी हैं सारे अच्छे से पढ़ाई कर रहे हैं और हमारे वीडियो बहुत अच्छे से देख रहे हैं, तो उनको ज़रूर इसमें से आंसर ढूँढने में कोई दिक्कत नहीं होगी और बहुत ही आराम से आंसर आप ढूंढ सकते हो, लगा सकते हो। इसमें बस थोड़ा सा आपको ध्यान से देखना है और आराम से आप इसका आंसर टिक कर सकते हो और लगा सकते हो। तो फिफ्थ का आंसर नोट कर लिया होगा दोस्त, मुझे विश्वास है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम करते हैं सिक्स्थ क्वेश्चन। सिक्स्थ क्वेश्चन भी बहुत ही जल्दी आप क्वेश्चन कर सकते हो, आपको बस पढ़ना है और आंसर लगाना है। वी एनवल माइक्रोमीटर के एनविल का कोण कितनी डिग्री होता है? जो हमारा भी एनवल माइक्रोमीटर होता है उसका जो ये वी ग्रुप होता है इसका कोण हमें लगाना है कितना डिग्री होता है, ये भी एनवल होती है, इसीलिए हम इस माइक्रोमीटर को भी एनवल हमने फर्स्ट में दिया है 90 डिग्री, 60 डिग्री, 45 डिग्री और 30 डिग्री। तो इन चार में से आप कोई आंसर लगाइए कि जो ये भी ग्रुप रहता है एनवल में कितने डिग्री का रहता है, तो वही आंसर आप लिख लीजिए और नंबर भी बढ़ाते जाइए। जिस तरीके से हम क्वेश्चन करते जा रहे हैं, सिक्स नंबर पे हम पहुंच चुके हैं। सिक्स नंबर का टाइम आउट हो गया है। सेवेंथ नंबर क्वेश्चन हम करते हैं। सेवेंथ नंबर हमारा क्वेश्चन है, किस माइक्रोमीटर के एनवल और स्पिंडल जो होते हैं 90 डिग्री का कोण बनाते हैं। हमें ऐसे माइक्रोमीटर का नाम बताना है जिसकी जो एनविल होता है आगे वाला एनविल और ये स्पिंडल इधर से निकलता है, ये 90 डिग्री के एंगल में रहते हैं। सारे माइक्रोमीटर जो होते हैं उनमें ज़्यादातर जो हमारा एनविल और स्पिंडल होता है वो स्ट्रेट होते हैं, स्ट्रेट यानी 180 डिग्री में रहते हैं। एक माइक्रोमीटर ऐसा होता है जिसमें एनविल और स्पिंडल जो है वो 90 डिग्री में रहते हैं। तो पहले मैंने लिखा है पेपर गेज माइक्रोमीटर, फिर लिखा ट्यूब माइक्रोमीटर, फिर लिखा हब माइक्रोमीटर और चौथे में लिखा है थ्रेड माइक्रोमीटर। तो इन चार का आंसर आप अपने नोटबुक में नोट कीजिए सेवेंथ नंबर डाल करके। एट्थ क्वेश्चन हम करते हैं, स्मॉल इनसाइड माइक्रोमीटर के द्वारा कम से कम माप ले सकते हैं। जो हमारा इनसाइड माइक्रोमीटर होता है, ये इनसाइड माइक्रोमीटर में एक स्मॉल इनसाइड माइक्रोमीटर होता है, मैं बना के थोड़ा आपको दिखा देता हूँ। इस तरीके का रहता है ये, इस तरीके से इधर से ये फ्रेम जाता है और ये फ्रेम जाके इधर पे ये स्लीव होता है, इसमें इधर स्पिंडल निकल के एक इस तरीके का ऐसे निकलता है। तो इसमें जब ये दोनों टच हो जाते हैं, ये दोनों जब संपर्क में आ जाते हैं पास पास, ये बिल्कुल, तो इसकी ये थिकनेस जो है जितनी होती है उतना कम से कम ये माप ले सकता है। तो एक स्मॉल इनसाइड माइक्रोमीटर होता है, एक इनसाइड माइक्रोमीटर होता है। तो ये क्वेश्चन दोस्त ध्यान से देखिए आप, ये क्वेश्चन स्मॉल इनसाइड वाला है, ओनली इनसाइड वाला नहीं है। स्मॉल इनसाइड माइक्रोमीटर के द्वारा कम से कम हम कितनी माप ले सकते हैं, ये हमें लगाना है। पहला दिया है जीरो एम एम, फिर five M M, thirteen M M और ट्वेंटी फाइव एम एम। इन चार में आप देख लीजिए और अपने ऑप्शन को लिखिए। ओनली फाइव सेकेंड में आंसर लगाने की कोशिश कीजिए। जैसे ही हम क्वेश्चन पढ़ते हैं आपको उसका आंसर तुरंत ही एकदम ब्रेन में आ जाना चाहिए, क्योंकि कई स्टूडेंट ने जो है कमेंट्स में लिखा है कि इसका आंसर ए नहीं वो होना चाहिए। तो इससे मुझे अंदाज़ा हुआ है कि आप काफ़ी अच्छी पढ़ाई कर रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, इनसाइड माइक्रोमीटर की स्लीव पर कितने निशान होते हैं। जो हमारा इनसाइड माइक्रोमीटर होता है, तो इनसाइड माइक्रोमीटर की स्लीव पर कितने निशान होते हैं हमें बताना। जिस तरीके से इस प्रकार की स्लीव होती है इनसाइड माइक्रोमीटर की, इसके दोनों तरफ एक तरफ स्पिंडल एक तरफ एनविल होती है, बीच में स्लीव रहता है। तो ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसमें टाइम लगाने की जरूरत नहीं है, ये तो सीधे याद रहना चाहिए कि इनसाइड माइक्रोमीटर की स्लीव पर कितने निशान होते हैं। पाँच होते हैं, दस होते हैं, पच्चीस होते हैं, तेरह होते हैं। यदि आपने थोड़ा भी माइक्रोमीटर पढ़ा होगा या मेरा वीडियो देखा होगा तो उसमें ये आंसर जरूर छिपा हुआ है। इसमें ज़्यादा टाइम बर्बाद करने की इसमें ज़रूरत नहीं है, आप फटाफट इसका आंसर लिखिए और नेक्स्ट क्वेश्चन कीजिए। मैं चेंज करने वाला हूँ क्वेश्चन। पाँच एम एम, दस एम एम, पच्चीस एम एम के निशान या तेरह निशान, पाँच निशान, दस निशान, पच्चीस निशान, तेरह निशान। नेक्स्ट क्वेश्चन हम करते हैं दसवां क्वेश्चन, डिस्क माइक्रोमीटर का दूसरा नाम है। ये हमारा जो माइक्रोमीटर होता है, जिस प्रकार से मैं बना के आपको दिखा देता हूँ, इस तरीके से हमारी जो है स्लीव, स्लीव रहती है। तो इसमें इधर पे क्या होता है, एक डिस्क लगी रहती है, एक डिस्क एनविल पे लगी होती है और एक स्पिंडल पे लगी रहती है, उसे हम बोलते हैं डिस्क माइक्रोमीटर। दो इस प्रकार की चपटी या फ्लैट प्लेटें लगी रहती हैं, उसे बोलते हैं हम डिस्क माइक्रोमीटर। तो हमें बताना है कि डिस्क माइक्रोमीटर का दूसरा नाम क्या होता है, इसमें हमें देखना पड़ेगा। पहला आंसर जो मैंने दिया है वो पेपर गेज माइक्रोमीटर, आप भी पढ़ सकते हो, screw thread micrometer, flange micrometer और ट्यूब माइक्रोमीटर। तो इसमें हमें बताना है कि डिस्क माइक्रोमीटर का दूसरा नाम है। इसमें भी यदि हम थोड़ी गैसिंग करेंगे या थोड़ा अंदाज़ा लगाएंगे तो आप इसको भी समझ सकते हो, क्योंकि स्क्रू थ्रेड माइक्रोमीटर आप लोगों ने देखा होगा, फ्लैंज देखा होगा, ट्यूब भी देखा होगा, पेपर गेज माइक्रोमीटर भी देखा होगा। तो उस तरीके से आप इसका आंसर लगाइए। मैं थोड़ा पाँच सेकंड का टाइम आपको देता हूँ।
टेंथ क्वेश्चन का टाइम खत्म हुआ। इलेवेंथ क्वेश्चन हम करते हैं। कभी भी कोई भी सूत्र कीजिए, हल कीजिए, तो आप अपना थोड़ा सा उसमें गैसिंग भी लगाइए थोड़ा सा, क्योंकि हर क्वेश्चन हम रट नहीं सकते हैं और हर क्वेश्चन किताब में नहीं मिलेगा। जो भी मैं ये क्वेश्चन बना रहा हूँ ये अपनी थ्योरी को पढ़कर ही बना रहा हूँ। ये जी थ्योरी का डिटो क्वेश्चन आपको नहीं मिलेगा क्योंकि मैंने अलग से सारे क्वेश्चन बनाए हैं। तो इलेवेंथ क्वेश्चन करिए आप। इलेवेंथ क्वेश्चन में हमें बताना है कि वर्नियर कैलिपर की लीस्ट काउंट का सूत्र क्या होता है। जो हमारी वर्नियर कैलिपर होता है उसकी लीस्ट काउंट का क्या सूत्र होता है, हमें ये बताना है। तो इसमें तीन सूत्र मैंने लिखे हैं। One upon number of vernier scale division, यानी इसका पहले का मतलब है एक बटे वर्नियर स्केल के खानों की संख्या, पहला जो लिखा एक बटे वर्नियर स्केल के खानों की संख्या। दूसरा है वन माइनस मेन स्केल के खानों की संख्या बटे वर्नियर स्केल के खानों की संख्या, दूसरे में लिखा। तीसरे में लिखा ब्रैकेट में वन माइनस मेन स्केल के खानों की संख्या बटे वर्नियर स्केल के खानों की संख्या गुणा मेन स्केल के एक खाने का मान, इसके गुणा में लिखा गया है। ये तीन ऑप्शन हो गए। और चौथे में दिया है ऑल। तो आपको जो इन चारों में से बेटर लगता है आप वो आंसर इसका लगा सकते हैं। मैं फाइव सेकेंड का टाइम आपको देता हूँ, फाइव सेकेंड में आप इसमें गैसिंग कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन हम करते हैं। इलेवेंथ क्वेश्चन का टाइम आउट हो गया है। ट्वेल्थ क्वेश्चन, वर्नियर कैलिपर में 19 एमएसडी को 20 बीएसडी में बांटा गया है, तो लीस्ट काउंट निकालो यदि एक एमएसडी का मान 2 एमएम है। इसको एक बार फिर से देख लीजिए। हमने 19 एमएसडी है मेन स्केल के 19 खानों को 20 वर्नियर स्केल के खानों में बांटा और एक एमएसडी अर्थात एक मेन स्केल के एक खाने का मान जो है वो 2 एमएम है। तो हमें ये बताना है कि इसकी लीस्ट काउंट क्या होगी। लगाइए दोस्त, इसमें जो ऑप्शन दिए गए हैं वो चार ऑप्शन इसमें लिखे हुए हैं। आप अपने तरीके से जो भी आपको फॉर्मूला आता हो या जो भी आप ट्रिक सीखे हों, आप हमारे वीडियो से सीखे हों या अन्य किसी टीचर ने आपको सिखाया हो, तो उसके ज्ञान का उपयोग इसमें कर सकते हैं और आप आंसर लगा सकते हैं।
ट्वेल्व क्वेश्चन का टाइम आउट हो गया है। थर्टीन क्वेश्चन हम करते हैं। ब्रिटिश माइक्रोमीटर की चूड़ी का पिच क्या होगा? कोई ब्रिटिश जो एक मीट्रिक माइक्रोमीटर होता है उसी तरीके से एक ब्रिटिश माइक्रोमीटर होता है जिसमें इंच में रीडिंग ली जाती है। तो ये जो हमारा माइक्रोमीटर का चूड़ी का जो पिच होता है क्या होता है, ये क्या होता है, जो हमारा स्पिंडल होता है इस पर एक्सटर्नल थ्रेड बनी होती है, क्योंकि हमारा जो माइक्रोमीटर होता है वो चूड़ी के सिद्धांत पर कार्य करता है। कोई भी माइक्रोमीटर हो, चाहे ब्रिटिश माइक्रोमीटर हो या इनसाइड माइक्रोमीटर हो, तो इसीलिए उसका पिच हमें डायरेक्टली याद होना चाहिए। तो दे, देखो ये लिखा हुआ है, पहले में लिखा है zero point zero two five inch और दूसरे में लिखा है एक बट्टे चालीस इंच और तीसरे में लिखा है दोनों, बूथ का मतलब दोनों होता है, और चौथे आंसर में लिखा है नन ऑफ these. तो इसको आप गेसिंग कीजिए कि आपने क्या याद किया था ब्रिटिश माइक्रोमीटर की चूड़ी का पिच। आप थर्टीन नंबर लिख करके इसके आंसर को नोट कीजिए, ए बी या सी या डी या वन टू थ्री फोर करके भी आप आंसर लिख सकते हैं। Thirteen question, thirteen question time out हो गया। फोर्टीन क्वेश्चन हम करते हैं। बर्नियर कैलिपर की डेप्थ रॉड किससे जुड़ी होती है? हमारा जो बर्नियर कैलिपर होता है उसमें एक डेप्थ रॉड होती है, इस तरीके से पीछे निकली रहती, इस तरीके से एक डेप्थ रॉड होती है जो बर्नियर कैलिपर के मेन स्केल के पीछे निकली हुई दिखती है। तो हमें ये बताना है कि ये डेप्थ रॉड किससे जुड़ी होती है। तो पहला आंसर दिया है फिक्स जॉ, फिर दिया है मेन स्केल, बर्नियर स्केल और कोई नहीं। हमें डेप्थ रॉड का अंदाज़ा लगाना है मित्र कि हमारा जो बर्नियर कैलिपर का डेप्थ रॉड किससे जुड़ी होती है। आपने इसका चित्र या फिगर जरूर देखा होगा। फोर्टीन नंबर डाल करके इसका आंसर को नोट कीजिए। Fourteen question time out. Next fifteen question का नंबर डालिए और उसको आंसर को नोट कीजिए। फिफ्टीन नंबर का क्वेश्चन मैं पढ़ता हूँ, आप भी साथ में पढ़ सकते हो। ये, ये जो बर्नियर लिखना था यहाँ थोड़ा मिस्टेक हो गया, इसको आप बर्नियर ही समझिए। बर्नियर माइक्रोमीटर की लीस्ट काउंट क्या होती है, ये क्वेश्चन आप विद इन दो सेकंड में इस आंसर को लगा सकते हैं कि हमें बर्नियर माइक्रोमीटर की लीस्ट काउंट बतानी है कि हमारा जो एक माइक्रोमीटर होता है, जो सिंपल वाला माइक्रोमीटर होता है, ये हमारा बर्नियर माइक्रोमीटर है, इसकी लीस्ट काउंट हमें बतानी है कि इसकी अल्पतम माप क्या होती है, लीस्ट काउंट क्या होती है। तो इसमें लिखा है, पहले नंबर पे लिखा है zero point zero zero one M M, दूसरे पे लिखा है zero point zero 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 one inch, फिर तीसरे नंबर पे बोथ या दोनों दिया गया है सी नंबर पे, और डी पे नन ऑफ दी दिया गया है। तो इसमें मात्र दो सेकंड का टाइम दूंगा मैं, दो सेकंड में आपको इसके आंसर को लिखना है कॉपी पर।
और नेक्स्ट क्वेश्चन हम करेंगे इसके बाद ए बी सी या डी। नेक्स्ट क्वेश्चन हम करते हैं, सिक्सटीन नंबर डाल दीजिए आप कॉपी पर और उसका आंसर नोट कीजिए। ये क्या है, बर्नियर बेवल प्रोटेक्टर की लीस्ट काउंट। ये भी विद इन फाइव सेकेंड में हम क्वेश्चन कर सकते हैं। ये कोण मापी यंत्र होता है बर्नियर बेवल प्रोटेक्टर, उसमें इस तरीके से डायल और डिस्क होते हैं, इसके बीच में डायल होता है और बाहर डिस्क होती है। इस तरीके से एक ब्लेड होती है जो पैंतालीस और साठ डिग्री के कोण पे बनी होती है और नीचे एक स्टॉक होता है, कोण को चेक करता है। लेकिन कितना एक्यूरेसी में कोण को चेक कर सकता है ये आपको बताना है, क्योंकि लीस्ट काउंट का मतलब होता है अल्पतम माप, अर्थात इससे कम से कम कितनी रीडिंग हम ले सकते हैं। पहले में पाँच डिग्री दिया गया है, फिर पाँच सेकंड दिया गया है, फिर एक बटे बारह डिग्री दिया गया है थर्ड आंसर में, और एक बटे साठ ये दिया गया है सेकंड। तो चारों ऑप्शन आप ध्यान से समझिए और इसका आंसर लगाइए। फाइव सेकेंड का टाइम आपको मिलता है। अब हम सेवनटीन क्वेश्चन करते हैं। सेवनटीन क्वेश्चन को देखिए आप, जो भी क्वेश्चन मैं इसमें बनाया हूँ उन सारे क्वेश्चनों में आप यदि आपको थोड़ा ही आपने थोड़ा मन लगा के पढ़ा है और हमारे वीडियो देखे हैं तो इसमें ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी और कोई भी आंसर गलत नहीं होगा, सारे आंसर आपके सही होंगे। इसमें हमें बताना है बर्नियर बेवल प्रोटेक्टर में तेईस डिग्री को, ये बर्नियर बेवल प्रोटेक्टर जो मैंने अभी अभी बताया है जिसकी लिस्ट काउंट, तो उसी यंत्र में एक सिस्टम होता है कि जो हमारा ये डिस्क रहता है इसके तेईस डिग्री जो रहते हैं ट्वेंटी थ्री डिग्री, इसको को डायल के कुछ खानों में बांटा जाता है, कुछ खाने रहते हैं, उन्हीं खानों की वैल्यू हमें बताना है कि तेईस डिग्री को कितने खानों में बांटा जाता है। तो ये सारे ऑप्शन लिखे हैं, चारों ऑप्शन लिखे गए हैं, उनमें से आप तेईस भागों में बांटा जाता है या बाईस भागों में बांटा जाता है या बारह भागों में बांटा जाता है या एक सौ दो भागों में बांटा जाता है। तो वैसे तो कुछ बच्चे इसको देख कर ही बता दिए होंगे कि इसका बी होना चाहिए, सी होना चाहिए, या कोई भी जो आंसर होगा उन्हें तुरंत ही एकदम दिमाग में आ गया होगा। तो आंसर आप अपना लिख लीजिए। हम एटीन्थ क्वेश्चन करते हैं, एक बार और उसके ऑप्शन देख लीजिए। पहले ऑप्शन में ट्वेंटी थ्री, दूसरे ऑप्शन में ट्वेंटी टू, सी ऑप्शन में ट्वेल्व और डी ऑप्शन में एक सौ दो है। सेवनटीन नंबर का आंसर लिखिए आप। एटीन नंबर का क्वेश्चन मैं बताता हूँ। बर्नियर बेवल प्रोटेक्टर का मेन स्केल डिवीजन किस पर बना होता है? अभी अभी मैंने बताया है जो बर्नियर प्रोटेक्टर का बाहर डिस्क रहता है, अंदर डायल होता है। तो हमें ये बताना है कि हमारा जो मेन स्केल डिवीजन होता है वो किस पर होता है, डायल पर होता है। ये बाहर का वाले को डिस्क बोला जाता है, अंदर वाले को डायल बोला जाता है। दो पोर्शन इसमें रहते हैं। तो आपका मैंने थोड़ा सा इसमें बता दिया है आपको, इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। तो बर्नियर प्रोटेक्टर का मेन स्केल डिवीजन जो होता है वो किस पर बना होता है, ये हमें बताना है।
कि डायल पर होता है, कि डिस्क पर होता है, कि ब्लेड पर होता है, कि स्क्रू, इसके बीच में एक स्क्रू लगा होता है उस पर होता है। एटीन नंबर लिख करके कॉपी में इसका आंसर आप लिखिए ध्यान से समझ करके। आपने इसका आंसर लिख लिया होगा, हमें विश्वास है। नेक्स्ट हम नाइनटीन क्वेश्चन करते हैं। इसमें भी एक लीस्ट काउंट बतानी है आपको, साइन बार की लीस्ट काउंट, कि साइन बार की लीस्ट काउंट क्या होती है। ये भी लीस्ट काउंट का ही क्वेश्चन है और अधिक समय इसमें बर्बाद करने की ज़रूरत नहीं है। साइन बार होता है, ये कोण को चेक कर सकता है और माप भी सकता है और इसकी भी एक लीस्ट काउंट होती है और ये कोण मापी यंत्र होता है। साइन बार इस तरीके से रहता है, एक आयताकार होता है, इसमें एक रोलर इधर लगा होता है और एक रोलर इधर लगा होता है। इससे हम साइन थीटा के सिद्धांत पर कार्य करते हैं। तो इसमें रीडिंग, पहली रीडिंग लीस्ट काउंट है एक डिग्री, फिर एक सेकेंड, फिर एक मिनट और एक बटे साठ मिनट। तो इसमें हमें चारों में से एक आंसर छांटना है कि इसकी लीस्ट काउंट क्या होती है। तो आप इसका नाइनटीन नंबर डाल करके इसका आंसर लिख लीजिए। ए बी सी डी चारों में से आप इसका आंसर लिखिए। नाइनटीन नंबर मैं टू सेकंड का समय आपको देता हूँ। आपने लिख लिया होगा नाइनटीन का आंसर। अब हम ट्वेंटी आंसर करते हैं। मीट्रिक माइक्रोमीटर के थिम्बल को दो चक्कर घुमाने पर, ये हमारा जो मीट्रिक माइक्रोमीटर होता है इस तरीके से इसमें स्लीव रहती है, इधर एक थिम्बल रहता है, ये थिम्बल में निशान बने होते हैं इस तरीके से, ये इधर पे जाके इधर पे इस तरीके से इसका फ्रेम होता है और ये इधर एनविल रहती है, इधर से स्पिंडल निकलता है। तो इस थिम्बल को हम जो है घुमाते हैं, ये थिम्बल को घुमाया जाता है तो ये स्पिंडल जो होता है, ये वाला स्पिंडल जिसको मैं टिक कर रहा हूँ, ये स्पिंडल बाहर निकलता है। तो क्वेश्चन हमारा ये है कि मीट्रिक माइक्रोमीटर के थिम्बल को, ये थिम्बल को हमने कितने चक्कर घुमाया, दो चक्कर घुमाया, तो स्पिंडल जो हमारा जिस पे मैं टिक लगा रहा हूँ ये कितना आगे निकलेगा या पीछे होगा। तो यदि आपको थिम्बल के एक चक्कर का मालूम है तो आप दो चक्कर का पता कर सकते हैं और ये क्वेश्चन हमेशा एग्जाम में आता रहता है। तो पहले नंबर पे एक एम एम दिया है मैंने, दूसरे नंबर पर पॉइंट फाइव दिया है, तीसरे नंबर पे दो एम एम और फिर इसमें दिया है एक बटे चार एम एम। तो दो चक्कर घुमाने पर कितना स्पिंडल अंदर या बाहर होगा, हम जिस तरीके से उसको घुमाएंगे, तो आप इसका आंसर लगाइए और इसके बाद हम नेक्स्ट स्लाइड पर पहुंचते हैं। थिम्बल को दो चक्कर घुमाना है तो हमारा कितना स्पिंडल आगे जाएगा। बहुत अधिक कठिन क्वेश्चन नहीं है, आप इसका आंसर लगा सकते हैं। अब नेक्स्ट स्लाइड में जो आपने सारे आंसर लिखे होंगे उसकी हकीकत आपके सामने है, क्योंकि जो बनावटी आप पढ़ाई करोगे तो बनावटी पढ़ाई करने से सफल होने में आपको दिक्कत होगी, थोड़ा टाइम अधिक लगेगा। और यदि आप ईमानदारी से तैयारी करोगे तो आप जल्दी से जल्द सफल हो जाओगे। तो आप अपने आंसर चेक कीजिए, मैं बताता हूँ बोल करके। तो पहले का आंसर है, फर्स्ट का ए है, सेकंड का बी है, थर्ड का डी, फोर्थ का बी, फिफ्थ का बी, पांच चेक कर लीजिए। सिक्स्थ का बी, सेवेंथ का बी, एट्थ का B, ninth D, tenth A, मतलब दस का ए है, ग्यारह का डी, बारह का डी, तेरह का सी, चौदह सी, पंद्रह सी। इसका सोलहवें नंबर पर पहुंच जाते हैं, सोलह का सी, सत्रह सी, अठारह बी, उन्नीस सी, बीस ए। और दोस्त आपने आंसर यदि अभी भी कोई नहीं चेक कर पाया हो तो आप इस आंसर शीट को मैं थोड़ी देर के लिए दिखा देता हूँ, तो इससे आप देख लीजिए, इसमें आंसर चेक करिए जो छूट गया हो देख लीजिए दोबारा से आप आंसर।